हेलो english लर्नर्स, तो कैसे हैं आप सभी लोग। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel speakrealenglish में। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट phrasal verbs. जब भी आप किसी से बातचीत करते हैं, अगर आप इन phrasal verbs का यूज़ करते हैं तो काफ़ी अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा, साथ ही साथ आपकी फ्लुएंसी भी बढ़ेगी। तो देखते रहिए इस लेसन को एंड तक और आपको कुछ ज़रूर नया सीखने को मिलेगा। तो शुरू करते हैं आज का लेसन। शुरू करते हैं आज की पहली phrasal verb से, और ये है फील डाउन। फील डाउन, और इसका मतलब होता है बुरा महसूस करना। इसका एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं और ये है आई रियली फील डाउन, मतलब मैं सच में बुरा महसूस कर रहा हूँ। अब हम देखते हैं आज की सेकंड phrasal verb, और ये है लेट अप, और इसका मतलब होता है रुक जाना या कम हो जाना। एग्जाम्पल की मदद से आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल है the rain doesn't seem to let up, मतलब लगता नहीं है कि बारिश रुक जाएगी या कम हो जाएगी। इसके बाद अब देखेंगे आज की थर्ड phrasal verb, और ये है मैस अप, और इसका मतलब होता है गड़बड़ करना, यानी किसी काम को गलत तरीके से कर देना या किसी चीज़ को अव्यवस्थित कर देना। एग्जाम्पल सेंटेंस है don't mess up the files, मतलब फाइल्स को गलत तरीके से मत लगाओ। मान लीजिए कि आप किसी को कहते हैं कि इन फाइल्स को सही से रख दो। अब वो क्या करता है कि उन फाइल्स को ऊपर नीचे रख देता है, मतलब नीचे की फाइल ऊपर रख देता है, ऊपर की फाइल नीचे रख देता है। तो उसने अपने काम को सही तरीके से नहीं किया, मतलब उसने उन फाइल्स को अव्यवस्थित कर दिया। तो यहाँ पे आप उसे कह सकते हैं don't mess up the files. अब इसके बाद नेक्स्ट phrasal verb है स्टैंड बाय, और इसका मतलब होता है साथ देना या समर्थन करना या मदद के लिए तैयार रहना। एग्जाम्पल देखिए, could you stand by in case I need help, मतलब अगर मुझे मदद की ज़रूरत पड़ी तो क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट phrasal verb है गो आफ्टर, और इसका मतलब होता है पीछा करना। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, you have to go after pickpockets, मतलब तुम्हें जेब कतरों का पीछा करना है।
अब देखते हैं आज की सिक्स्थ phrasal verb और ये है वेक अप और इसका मतलब होता है जागना। एग्जाम्पल सेंटेंस होगा इसका, you should wake up early if you want to succeed. मतलब अगर तुम सफल होना चाहते हो तो तुम्हें सुबह जल्दी जाग जाना चाहिए। अब आते हैं आज की सेवेंथ phrasal verb पे और ये है let down और इसका मतलब होता है निराश करना। एग्जाम्पल सेंटेंस होगा इसका, don't let me down again, मतलब मुझे दोबारा निराश मत करना। अब देखते हैं आज की एट्थ phrasal verb और ये है ब्रेक इनटू और इसका मतलब होता है अचानक कोई काम करना शुरू कर देना। एग्जाम्पल सेंटेंस होगा, he break into a run and we couldn't catch him, मतलब वह अचानक दौड़ पड़ा और हम उसे नहीं पकड़ पाए। अब देखते हैं आज की नाइन्थ phrasal verb और ये है ब्रेक इन और इसका मतलब होता है बीच में बोल पड़ना। इसका एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं, ये है as she was talking he suddenly broke in saying that's a lie, मतलब वह बोल ही रही थी तब तक वह अचानक बीच में बोल पड़ा, यह झूठ है। इसके बाद अब हम देखेंगे आज की टेंथ phrasal verb और ये है ब्रेक इन या ब्रेक इनटू और इनका मतलब होता है किसी जगह पर ज़बरदस्ती घुस जाना, आमतौर पर चोरी के उद्देश्य से। एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं इसका, thieves broke into my house last night, मतलब कल रात मेरे घर में चोर घुस गए। इसी सेंटेंस को आप इस तरह से भी बोल सकते थे, thieves broke in my house last night. यहाँ पे आपने ब्रोक इनटू की जगह पर ब्रोक इन का यूज़ किया है, लेकिन दोनों सेंटेंसेस में कोई अंतर नहीं आएगा, यानी दोनों का मीनिंग एक ही होगा। इसके बाद अब हम देखते हैं आज की इलेवेंथ phrasal verb और ये है हरी अप और इसका मतलब होता है जल्दी करो। एग्जाम्पल सेंटेंस देखते हैं इसका, हरी अप और we will miss the train, मतलब जल्दी करो वरना ट्रेन छूट जाएगी। इसके बाद अब हम देखते हैं आज की ट्वेल्थ phrasal verb और ये है लुक फॉर और इसका मतलब होता है कोई चीज़ ढूंढना। एग्जाम्पल सेंटेंस होगा इसका, I am looking for my mobile, मतलब मैं अपना मोबाइल ढूंढ रहा हूँ।
इसके बाद अब हम देखते हैं आज की थर्टींथ phrasal verb और ये है रन अवे और इसका मतलब होता है दूर भागना। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए इसका, don't run away from your problems, मतलब अपनी समस्याओं से दूर मत भागो। अब हम देखते हैं आज की फोर्टीन्थ phrasal verb और ये है लुक आफ्टर और इसका मतलब होता है ध्यान रखना या देखभाल करना। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए इसका, my parents asked me to look after my sister, मतलब मेरे माता-पिता ने मुझसे मेरी बहन का ध्यान रखने के लिए कहा। अब हम देखते हैं आज की फिफ्टींथ phrasal verb और ये है क्लियर अप और इसका मतलब होता है साफ करना। साफ करना, लेकिन कैसे साफ करना? चीज़ों को उनकी सही जगह पर लगाकर या रखकर। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, hasn't he cleared up his room yet, मतलब क्या उसने अभी तक अपना कमरा साफ नहीं किया है। अब हम देखते हैं आज की सिक्सटींथ phrasal verb और ये है पुट बैक और इसका मतलब होता है वापस रखना। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, put things back after you have used them, मतलब चीज़ों को इस्तेमाल करने के बाद उन्हें उनकी जगह पर वापस रख दिया करो। अब हम देखते हैं आज की अगली phrasal verb और ये है ब्रिंग अप और इसका मतलब होता है पालन पोषण करना या पालना। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, she was brought up in a large family, मतलब वह एक बड़े परिवार में पली बड़ी है। इसके बाद अब हम देखते हैं आज की एटीन्थ phrasal verb और ये है हैव ऑन और इसका मतलब होता है कोई चीज़ पहनी हुई होना, जैसे कि कपड़ा, जूता और इस तरह की और चीज़ें जिन्हें कोई पहन सकता है। एग्जाम्पल सेंटेंस के साथ आपको इसका मतलब अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, Sarita had on a light blue dress and looked very pretty, मतलब सरिता ने हल्का नीला ड्रेस पहना हुआ था और वह बहुत सुंदर दिखाई दे रही थी। अब हम देखते हैं आज की नाइनटीन्थ phrasal verb और ये है टेक अवे और इसका मतलब होता है दूर ले जाना या हटा देना। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, take these chairs away we don't need them, मतलब इन कुर्सियों को हटा दो, अब ये हमें नहीं चाहिए, या इन कुर्सियों को दूर ले जाओ, अब ये हमें नहीं चाहिए।
अब हम देखते हैं आज की ट्वेंटीथ phrasal verb और ये है पास बाय और इसका मतलब होता है के पास से गुजरना। एग्जाम्पल सेंटेंस देखिए, I passed by a hotel, मतलब मैं एक होटल के पास से गुजरा। तो english लर्नर्स, मुझे उम्मीद है कि जितने भी phrasal verbs मैंने आपको अभी तक बताए वो सब आपको याद हो गए होंगे और आपको समझ में भी आए होंगे। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में वो डाउट पूछ सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू और अगर आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसे जल्दी से subscribe कर दीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन वीडियो अपलोड होते ही मिल जाए। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।